नमस्कार दोस्तों में डाक्टर एसके अगरवाल आप सभी का अपने चैनल जोतिश सुख सम्रद्धी उपाय में स्वागत करता हूँ आप से मिल रहा है प्लेम का तहजी दिन साभारी आज हम बात करेंगे वैपार में फसा पैसा वापस निकालने के लिए क्या अच्छो कुपाय किया जाए पर उससे पहले अदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब करें बेल आइकन हिट करें और पर क्लिक करें ताकि सभी इंफॉर्मेटि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता है तो शुरू करते हैं आज मैं बताता हूँ वह दिव्यतम परियोग कहीं बार ऐसा होता है कि आप अपने वविसाए में अन्य वैपारी को उधार माल देते जाते हैं परंतु सामने वाले वेक्ति के मन में लालच होने के कारण वह आपका पैसा वापस नहीं करता है या किसी अन्य और कारण से वह पैसा वापस लोटाने में ऐसमर्थ रहता है किसी वैपारी के पास से दी आपका धन रुका हुआ है तो इस उपाए से आप अपना धन वापस ले सकते हैं इसके लिए आप किसी भी शुकल पक्ष की अस्टमी को यह दिव्यतम परियोग करें इस दिव्यतम परियोग में आप आटे का एक मध्य मकार का दीपक बनाएं इसमें स्वच रुई से चार बत्ती बनाकर उसमें सरसों का तेल डाले यदि यह उपाए और भी असरदार करना है तो एक आँख का फल होता है जिसमें से रुई जैसे बाल निकलते हैं रुई के स्थान पर यदि आप उसका परियोग करें तो बहुत अच्छा है यदि यह उपलग्द ना हो सके तो समाने रुई का ही परियोग करें उस दीपक को लेकर आप किसी चुराय पर आए चुराय के मध्यें दीपक रख कर जलाएं और जिससे पैसा लेना है उसके नाम का मन ही मन तीन बार इसमन करें और वापस आते वे पीछे मुर करना देके घर में परवेश से पहले हाथ पैर अवस्यद होई तीन से पांच बार यह पढ़ियोग करने के बाद कुछी समय में वह आपके पैसे वापस कर देगा उमीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी कमेंट जरू करिए आपके कमेंट नए नए विश्यो पर वीडियो जलाने के ने प्रेरिद करते हैं धन्यवाद